Hey guys, welcome back to Auto Craft. और दोस्तों आज हमारे पास इस वीडियो में एक ऐसी कार है जो कि मिडिल क्लास की पहली पसंद है। और अगर आप माइलेज को लेकर थोड़ा सा कंसर्न में रहते हैं, आपका बजट थोड़ा सा कम है और आप एक ऐसी परफेक्ट hatchback चाहते हैं जिसमें कि आपको प्रीमियम features मिल जाए, बल्कि लग्जरी features मिल जाए, तो स्विफ्ट का ये नया वेरिएंट आपको काफ़ी पसंद आएगा। हमारे पास ये खड़ा है स्विफ्ट का ZXi Plus variant, जो कि पेट्रोल फ्यूल ऑप्शन के साथ और मैनुअल ट्रांसमिशन में आता है। और इस वीडियो के अंदर हम इसे पूरा वॉक अराउंड रिव्यू करने वाले हैं और जानेंगे कि आखिर ये कार क्यों खास हो जाती है आपके लिए। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो इंटरेस्टिंग लगे तो लाइक करेगा और शेयर भी मार दीजिएगा। चलिए बात करते हैं इस गाड़ी के फ्रंट की। पहले सबसे पहले अगर गाड़ी के फ्रंट की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको एक कॉम्पैक्ट डिज़ाइन के साथ एक थोड़ा सा नया लुक दिया गया है। स्विफ्ट चूंकि अपने एक सिग्नेचर लुक की कुछ इस तरीके के ग्रिल के लिए जानी जाती थी, लेकिन अब जो है यहाँ पर थोड़ा सा बोनट के स्टाइल को चेंज किया गया है जो कि लोगों को बहुत पसंद आ रहा है। बोनट साइज आपको थोड़ा सा एक कंप्रेस होता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि यहाँ पर बोनेट को एक अलग ही लुक देने की कोशिश की है जो कि हल्का सा ऐसे ओवल राउंडेड शेप में रहता है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं जो लुक है थोड़ा सा अलग हो जाता है पुरानी वाली स्विफ्ट के कंपैरिजन में। नीचे आपको जो सुजुकी का लोगो देखने को मिलता है वो बहुत प्यारा सा देखने को मिल जाता है और ये एकदम ब्लैक कलर की जो ग्रिल रहती है अपने आप में एक अलग ही टेक्सचर मेंटेन करती हुई दिखाई देगी आपको इस गाड़ी में। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको नंबर प्लेट होल्ड करने के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे और नीचे की तरफ आपको एक छोटी सी ग्रिल दे रखी होती है। क्योंकि इस गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस अपने आप में एक थोड़ा सा होने वाला है कि लगभग ये hatchback है और 163 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी बेहतर रहेगा, जिससे कि आप इसे नॉर्मल या एक्सट्रीम रोड्स पे भी आसानी से ड्राइव कर सकते हैं। बात करी जाए यहाँ पर अगर हम इनकी लाइट्स की बात करें तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिल जाती है जो कि डीआरएल features के साथ आती है। ये डीआरएल थोड़ी सी फ्यूचरिस्टिक लगेंगी और इसकी इस Lighting segment को थोड़ा सा अलग बना देती है। मज़ेदार बात यह है कि इस वेरिएंट में आपको फॉग लैम्प के भी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि आपकी एलईडी बेस्ड रहेगी। तो ओवरऑल इस गाड़ी का Front Look बहुत ही ज़्यादा स्पोर्टी सा नजर आता है। हालांकि एक hatchback है लेकिन इसके बावजूद भी जिसका लुक आएगा बहुत ही कमाल का आएगा। अगर हम बात करते हैं इसके एक बार Windshield वाले पोर्शन की, तो ये आपको एक कॉम्पैक्ट Windshield दिखाई देगी जहाँ पर आपको ये वाइपर और वॉशर्स के features देखने को मिल जाएंगे। मज़ेदार बात यह है कि यहाँ पर वॉशर्स सबके बाद हिडन कर दिए गए जो कि देखने में आपको दिखाई ही नहीं देंगे। और ये चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है कि ऊपर का हिस्सा आपको एकदम फुल व्यू में देखने को मिल जाता है। जनरली कार्स में यहाँ पर हल्का सा ब्लैक कट होता है जहाँ पर आपका I R V M लगा होता है, लेकिन यहाँ पर आपको एक फुल व्यू Windshield देखने को मिल जाती है जो कि इसके लुक को काफ़ी खास बना देती है। चलिए बात करते हैं एक बार इसके साइड की। गाड़ी का साइड प्रोफाइल काफ़ी ज़्यादा अलग तो मैं नहीं कहूँगा पुरानी वाली स्विफ्ट से, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर कॉम्पैक्टनेस को मेंटेन करने की कोशिश की गई है। और अगर आप नज़र डालेंगे इस हिस्से पर तो ये आपको हल्का सा कूपे स्टाइल दे रखा होता है जो कि आपको देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इसके फेंडर वाले सेक्शन की, तो ये चीज़ आपको काफ़ी कॉम्पैक्ट से देखने को मिल जाती है और आपको ये प्यारे से व्हील्स देखने को मिल जाते हैं जो कि एलॉय व्हील्स के साथ आते हैं। एक बार टायर प्रोफाइल को भी चेक कर ही लेते हैं तो यहाँ पर आपको 15 इंचेस के टायर देखने को मिल जाते हैं जिनका प्रोफाइल रहता है 185/65। तो ओवरऑल आपको ये टायर्स देखने को मिल जाते हैं जो कि ठीक ठाक रहेंगे और hatchback में आपको 15 इंचेस के टायर देखने को मिल गए हैं जिसकी वजह से आपको ग्राउंड क्लियरेंस भी इसमें काफ़ी मज़ेदार नज़र आया है।
चलिए बात करते हैं टायर के बाद आके इसके व्हील बेस की, जो कि आपको बहुत चौड़ा देखने को मिल जाता है। लगभग 2455 mm का व्हील बेस मेंटेन करती है ये गाड़ी, जिसकी वजह से इसकी जो रियर सिटिंग कंफर्ट होगा नेक्स्ट लेवल होगा। इसके बारे में हम लोग आगे जाकर बात करेंगे जब हम इंटीरियर को देखेंगे, लेकिन फिलहाल अभी हम यहाँ पर नज़र मारते हैं एक बार इसके ओ आर वी एम्स पर। यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेड और फोल्डेबल ये ओ आर वी एम्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि बॉडी कलर्ड रहती है और टर्न इंडिकेटर के साथ भी आएंगे। और ओवरऑल ये चीज़ भी बहुत मज़ेदार रहती है। अगर हम विंडो साइज़ को देखते हैं तो जो ड्राइवर साइड की विंडो रहती है वो थोड़ी सी आपकी चौड़ी रहेगी, काफ़ी वाइड एंगल के साथ भी आती है। लेकिन अगर हम बात करते हैं बैक साइड की विंडो की, तो मैं, जैसा कि मैंने बताया कि ये जो डिज़ाइन है ये थोड़ा सा ऐसे पीछे जाकर दब जाता है, तो यहाँ पर जो विंडो है वो हल्की सी जाके इधर नैरो हो जाती है, जो कि मारुति का एक सिग्नेचर है। ज़्यादातर उनकी गाड़ियों में ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। आ, अगर हम डोर हैंडल्स को देखते हैं इसके अलावा, तो यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिल जाता है, ड्राइवर साइड भी और को ड्राइवर साइड भी। तो ये चीज़ भी रहती है कि यहाँ पर आपको कीलेस एंट्री के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अगर आपकी की हाथ में है तो आप ईजिली अपने डोर को एक्सेस कर सकते हैं, आपको इसे लॉक एंड अनलॉक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस रिक्वेस्ट सेंसर दबाइए, आपका काम हो गया। पीछे की तरफ आपको नॉर्मल डोर हैंडल्स ही देखने को मिलते हैं और ओवरऑल ये तो इसका साइड प्रोफाइल रहता है। पीछे का हैंडल आपको एकदम सिंपल देखने को मिल जाता है और अगर हम यहाँ पर देखें तो आपको एक गोल सा एकदम फ्यूल टैंक का ऑप्शन देखने को मिलता है, फ्यूल लिड देखने को मिल जाती है यहाँ पर, जिससे कि आप आगे से ओपन कर पाएंगे। चूँकि ये गाड़ी आपको पेट्रोल वेरिएंट में ही फिलहाल मिली है, मैनुअल और ऑटोमेटिक तो मिल गया है, लेकिन आपको डीजल तो बंद ही हो गया है, तो कहीं ना कहीं सिर्फ पेट्रोल में है। लेकिन मेरा एक अपना ओपिनियन है कि बहुत जल्दी महीना, दो महीना, चार महीना रुके, इसमें आपको सीएनजी का ऑप्शन भी आ जाएगा, जिसे कि आप यूज़ कर सकते हैं और वो और भी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी होगा। वो क्यों होगा ये मैं जब आएगा तब बात करेंगे, लेकिन फिलहाल अभी यहाँ पर इस वेरिएंट की बात करते हैं और एक बार अनदर साइड को भी गौर करते हैं। दूसरी साइड आपको एकदम सेम वैसे ही लगेगी जैसे आपकी साइड की रहती है। यहाँ पर भी आपको ड्राइवर साइड रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिल गया है, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल आपको ये ओ आर वी एम्स देखने को मिल जाते हैं और वही आपका आर फिफ्टीन वाला टायर देखने को मिलता है। चूँकि एक बार ब्रेकिंग की भी बात करनी होगी, इसके फ्रंट पर तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाते हैं, बट जो रियर रहता है वो आपका ड्रम ब्रेक के साथ आता है, यानी कि चारों टायर्स पर आपको डिस्क ब्रेक नहीं मिले हैं। ये थोड़ा सा गौर करने वाली बात होती है, चूँकि ये अप्रॉक्स टॉप मॉडल ही मैं इसे मान के चलता हूँ, हालांकि मैनुअल ट्रांसमिशन में है, लेकिन मुझे लगता है अगर चारों में मिल जाता तो उसकी बात अलग होती, बट नो वेरी, बहुत अच्छा ऑप्शन है, कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है, जिसके लिए दोस्तों एक लाइक बनता है। चलिए दोस्तों अब फटाफट गाड़ी के अंदर भी चलेंगे, लेकिन एक बार बैक एरिया को भी गौर करते हैं, देखते हैं क्या नया यहाँ पर मारुति ने करने की कोशिश की है अपने वेरिएंट पे। एक बार फटाफट इसके बैक प्रोफाइल पर भी नजर, नज़र डाल लेते हैं। बैक प्रोफाइल यहाँ पर आपको लगभग लगभग पुरानी स्विफ्ट जैसा ही नज़र आएगा, अगर हम कुछ चीज़ों को अगर हटा दें, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सबसे पहले स्पॉइलर नहीं मिलता है, अगर आप चाहो तो लगवा लो, बट, बट मेरे को तो सिंपल ही अच्छी लग रही है, स्पॉइलर की ज़रूरत नहीं है। वॉशर है, डिफॉगर है और वाइपर है, तीनों चीज़ें आपको इस वेरिएंट में देखने को मिल जाती हैं। टेल लैंप आपको देखने को मिल जाती है और साथ ही साथ आपको ये हैवी सी टेल लाइट्स देखने को मिल जाती हैं, जो कि बहुत ही प्यारी लगेंगी देखने में। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको पार्किंग सेंसर के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, वन टू थ्री फोर, चार पार्किंग सेंसर देखने को मिल गए हैं। और मारुति सुजुकी के लोगों के साथ साथ आपको एक छोटा सा बैक कैमरा भी देखने को मिल गया है। स्विफ्ट की बैजिंग है, वेरिएंट की बैजिंग इसमें नहीं है, क्योंकि आजकल एक ट्रेंड चल चुका है कि वेरिएंट की बैजिंग्स आजकल गाड़ियों में नहीं देखने को मिल रही है, तो मारुति ने भी इसे आगे बढ़ाया है और वेरिएंट की बैजिंग यहाँ से गायब कर दी है।
अगर आप नीचे की तरफ देखोगे तो आपको ये बूट ओपन करने के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे और कुछ इस तरीके से आप इसका बूट ओपन कर सकते हैं। एक बार लॉक करते हैं इसको और बूट आपका ओके ओके टाइप से है, ज़्यादा हैवी नहीं है बट ठीक ठाक है। हाइड्रोलिक्स की वजह से बहुत ही ईजिली ओपन कर जाता है, आप हल्का सा पुश करोगे सीधे ऊपर की तरफ भागता है। ये चीज़ अच्छी रहती है। बूट स्पेस की भी बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको काफ़ी डीप बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। हो सकता है अभी आपको दिखाई ना दे रहा हो क्योंकि काफ़ी अंधेरा है, और इसमें आपको बूट लैम्प के भी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिली है। अगर इसके बूट स्पेस को देखेंगे तो 265 लीटर का इसमें बूट स्पेस देखने को मिला है, जो कि ओवरऑल मुझे लगता है कि आराम से तीन बैग तो आराम से आ जाएंगे मीडियम साइज़ के, और अगर आप जुगाड़ वगैरह करो तो हो सकता है आप चार बैग भी रख पाओ। ये आपको दे रखा होता है जिससे आप डिटैच कर सकते हो, जिससे कि बूट स्पेस थोड़ा सा और बढ़ जाता है। और अगर आपको फिर भी और ज़्यादा सामान रखना है तो आप सीट्स फोल्ड करो जो कि सिक्सटी फोर्टी के रेशो में फोल्ड हो जाती हैं, जिसके बाद आपको एक चौड़े सी जगह मिल जाएगी जहाँ पर आप अच्छा खासा सामान वगैरह रख सकते हो। तो भाई ये तो रहा बूट स्पेस ओवरऑल। अगर हम बात करते हैं इसके बैक की तो बहुत ही प्रीमियम सा आपको फील होगा और आपको ये पुरानी वाली स्विफ्ट की कहीं कहीं याद दिलाएगा। गाड़ी के बारे में एक बार बात करेंगे आगे, लेकिन एक बार की के बारे में बात करना बनता है। भाई ये आपको कीलेस एंट्री के फीचर के साथ ही आपको कीज़ देखने को मिलती है, जहां पर आपको लॉक एंड अनलॉक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। हिडन कीज़ रहती है जो कि इसके अंदर रहेगी, जिसे कि आप ओपन कर सकते हैं। बाकी आपको कीलेस एंट्री मिल गई है तो बार बार आपको बटन दबाने की ज़रूरत तो नहीं पड़ने वाली है। अच्छी चीज़ ये रहती है आपकी। साथ ही साथ अब हम इन दोनों चाबियों के साथ चलते हैं गाड़ी के अंदर और उसके बूट को ओपन करते हैं, देखते हैं भाई इंजन की क्या कॉन्फ़िगरेशन रहती है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इसके इस बोनट की, तो ये आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाता है और डैम्पिंग के साथ आता है, यानी कि इंजन नॉइस आपकी ना के बराबर रहेगी। चलिए फटाफट इंजन को ओपन करते हैं और इसमें आपको 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर इंजन देखने को मिल जाता है, जिसकी अगर हम बात करते हैं ओवरऑल काफ़ी साइलेंट होने वाला है। और सबसे अच्छी बात यह है, मारुति ऐसा कहता है कि इसमें आपको माइलेज बहुत ज़बरदस्त मिलेगी, क्योंकि इसमें आपको थ्री सिलेंडर होने के साथ साथ ये 80 bhp की पावर अप्रॉक्स जनरेट कर लेता है और 111 न्यूटन मीटर का टॉर्क। और मज़ेदार बात यह आ जाती है कि यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको जो एवरेज कंपनी क्लेम करती है वो लगभग 24 से 25 के आसपास का रहता है, लेकिन प्रैक्टिकली अगर मैं बात करूँ तो ये गाड़ी आपको 20 प्लस का एवरेज निकाल सकती है अगर आप इसे आराम से चलाते हैं तो। अगर आप थोड़ा सा और प्यार से चलाते हैं तो हो सकता है आपको माइलेज फिगर्स और भी इंक्रीज़ होते हुए दिखाई दें, लेकिन इस इंजन के साथ मैं आपको कह सकता हूँ कि आप बेहतरीन एवरेज इस गाड़ी से निकाल पाएंगे पेट्रोल में ही, सीएनजी की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो अच्छी चीज़ मेरे को यही लगी है कि यहाँ पर आपको ये प्यारा सा छोटा सा इंजन देखने को मिल जाता है जो कि बहुत रिलायबल है, मारुति का है तो मतलब लो मेंटेनेंस, ईजी टू मतलब कहीं भी इसके पार्ट्स मिल जाएंगे, तो ये सारी चीज़ें बहुत बेहतर रहती है। और लॉन्ग टर्म में अगर आप एक कार ऐसी चाहते हो जिसमें आपको बेहतरीन माइलेज के साथ साथ मेंटेनेंस कम हो, तो ये बेहतर आपके ऑप्शन रहेगा। चलिए गाड़ी के इंजन के बारे में बात कर ली है, अब हम लोग चलते हैं इंटीरियर को देखते हैं। इंटीरियर में क्या लग्जरी मिला है, क्या कॉस्ट कटिंग की गई है, सारी बातें करेंगे। चलिए भाई गाड़ी का डोर ओपन करते हैं और सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं इसके इंटीरियर की। डोर की बात करी जाए तो आपको स्लिम सा डोर देखने को मिल जाता है और ओवरऑल अगर आप देखोगे तो प्लास्टिक फिनिश के साथ साथ ये आपको कहीं कहीं हल्का सा फैब्रिक फिनिश का भी ऑप्शन देता है।
इसमें अगर आप देखोगे थोड़ा सा यहाँ पर आके कि आपको चारों पावर विंडोज़ के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, lock and unlock child safety के ऑप्शन है और साथ ही साथ आपको एक छोटा सा लीवर दे रखा होता है अपने ओ को कंट्रोल करने के लिए। आपको यहाँ पर क्रोम फिनिश में ये हैंडल देखने को मिल जाएगा लॉक एंड अनलॉक वाला, जिसे कि आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आपको ये छोटा सा ग्रैब देखने को मिल जाता है जिससे डोर को ऑपरेट करने में आपको काफ़ी आसानी रहेगी। नीचे की तरफ आपको छोटा सा स्पेस मिल जाता है जहाँ पर आप बॉटल रख सकते हो और थोड़ा बहुत आपको जगह मिल जाती है जहाँ पर आप सामान वगैरह रख पाओगे, तो ये चीज़ रहती है। बाकी यहाँ पर आपको driver side one touch down के भी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। गाड़ी को एक बार पुश स्टार्ट स्टॉप बटन से ऑन कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आपको इसका ऑप्शन दे रखा होता है। चलिए पहले अनलॉक किया और ऑन किया, तो कुछ इस तरीके से आप इसे ऑन कर सकते हैं। तो अभी आपको यहाँ पर ये डोर वाला सीन देखने को मिलेगा। चलिए गाड़ी के अंदर चलते हैं और देखते हैं कि भाई आपको क्या क्या मिलता है। चलिए दोस्तों, गाड़ी के इंटीरियर में बैठने के बाद सबसे पहले तो मारुति की गाड़ी की एक अच्छी बात आती है कि आपको काफ़ी कॉम्पैक्ट फील होता है जब आप अंदर बैठते हो और बहुत ही लग्जरी भी फील कराती है ये गाड़ी आपको। स्टीयरिंग यहाँ पर आपको काफ़ी प्यारी सी इलेक्ट्रॉनिक स्टीयरिंग देखने को मिल जाती है, जहाँ पर मीडिया कंट्रोल्स के अलावा आपको क्रूज कंट्रोल के भी ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। छोटा सा मारुति का लोगो है जो कि आपका हॉर्न के साथ आता है और निचले हिस्से में आपको ये पियानो ब्लैक फिनिश का एक टच दे रखा है जो कि बहुत अच्छी लगती है। लेदर फिनिश में आपको ये स्टीयरिंग दे रखी होती है जो कि अच्छी तरीके से आपकी ग्रिप भी करेगी। इस साइड की बात करते हैं तो प्यारे से एसी कंट्रोल्स हैं यहाँ पर। इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन है जो कि आपका यहाँ दे रखा है। ट्रैक्शन कंट्रोल का ऑप्शन है, ऑटो स्टार्ट स्टॉप फंक्शन का भी ऑप्शन है और हेडलैम्प लेवल दे रखे होते हैं। यहाँ से आप बूट को ओपन कर पाएंगे और फ्यूल लिड को ओपन कर पाएंगे। नीचे आपके ए बी सी रखे होते हैं और यहाँ पर आपको कुछ अदर कंट्रोल्स दे रखे होते हैं जिससे कि आप कॉल पिक वगैरह कर सकते हैं जो कि आपके स्टीयरिंग में पीछे की तरफ रहते हैं। यहाँ पर आपके फॉग लैम्प और लाइटिंग के कंट्रोल करने के ऑप्शन है और यहाँ पर आपका वाइपर वगैरह को कंट्रोल करने के ऑप्शन दे रखे होते हैं। इसमें आपको मैनुअल वाइपर ही दे रखा होता है, ऑटोमेटिक वाला यहाँ पर कोई सीन नहीं है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर बड़ा प्यारा सा नज़र आता है, क्योंकि इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है बहुत प्यारा आपको लगेगा। आपको यहाँ पर दे तो रखा होता है एक तरीके से एनालॉग ही और छोटी सी एक एमआईडी दे रखी होती है जिसमें कि आपको मतलब जो कि डिस्प्ले रहती है और कलर्ड भी रहती है। अच्छी चीज़ ये जहाँ पर आप एवरेज वगैरह बहुत सारी ट्रिप वगैरह के बारे में जानकारी देख सकते हो। लेकिन अगर हम बात करते हैं इसके टैकोमीटर की और साथ साथ स्पीडोमीटर की, इसका कलर कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है और देखने में भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और एक ये एक मेन चीज़ ये है ये आपके एनालॉग में रहते हैं। नेक्स्ट अगर हम इसके मिड सेगमेंट की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 9 इंच का टच स्क्रीन कंट्रोल देखने को मिलता है जो कि वाईफाई जैसे एडवांस features के साथ आएगा, जिसमें कि बहुत सारे काम वगैरह कर सकते हैं, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे रखी होती है। साथ ही इसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आपको ऑटोमेटिक एसी कंट्रोल्स के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, फ़ैन, एसी टेम्परेचर और कुछ यहाँ पर आपको और भी कंट्रोल्स दे रखे होते हैं जो कि एसी से रिलेटेड होते हैं। आपको यहाँ पर चार एसी फ्रंट में देखने को मिल जाते हैं, वन टू थ्री एंड फोर, और साथ ही यहाँ पर बीचों बीच आपको हैजार्ड लैम्प भी देखने को मिलेगी। नीचे की तरफ आपको ये प्यारा सा यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाता है, जहाँ पर जो कि लग ऐसा रहा है जैसे बारह वोल्ट का डीसी सॉकेट है, बट यहाँ पर आपको एक यूएसबी पोर्ट दे रखा होता है और दूसरी तरफ भी आपको एक छोटा सा पोर्ट दे रखा होता है, ये आपका ट्वेल्व वोल्ट का होता है। तो ये चीज़ थोड़ी सी अंदर की तरफ रहती है जो कि गौर करने वाली है। यहाँ पर आपको फ़ोन वगैरह आप यहाँ पर रख सकते हैं, वायरलेस चार्जिंग जैसे features यहाँ पर नहीं है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपको ये नॉर्मल कप होल्डर्स देखने को मिल जाते हैं। गियर लीवर्स यहाँ पर आपको थोड़ा सा छोटा दे रखा होता है, फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ये आपको गाड़ी मिलती है, जिसमें कि आप रिवर्स कुछ इस तरीके से लगाओगे तो ये चीज़ रहती है। और साथ ही साथ अगर आप देखोगे यहाँ पर ये जो चीज़ रहती है थोड़ी सी मेरे को नीचे दबी हुई दिखाई दी है। पियानो ब्लैक फिनिश के साथ ये आपको गियर के पास का आसपास की फ्रेमिंग दे रखी होती है। मैनुअल हैंड ब्रेक के साथ ये गाड़ी आपको मिल जाती है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको कुछ बहुत और ऑप्शन है, उनके बारे में और पीछे जाकर बात करेंगे। सिटिंग कंफर्ट की बात करें तो इसमें आपको बकेट सीट्स देखने को मिल जाते हैं, जो को आपको एक्स्ट्रा कंफर्ट अवेलेबल कराती हैं। और जब आप कुछ इस तरीके से बैठोगे तो आपकी जो विंग पोजीशन आती है वो बहुत ज़बरदस्त हो जाती है और आप लंबे रूट्स में भी इस गाड़ी में बोर नहीं होगे। हाँ, बस यहाँ पर एक चीज़ की कमी मेरे को लगी है कि हल्का सा हेडरेस्ट हो जाता है, यहाँ पे हैंडरेस्ट होता तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा गियर ऑपरेशन में थोड़ा सा ईजी रहता, बट उसे आप आफ्टर मार्केट भी लगवा सकते हो। दूसरी बात अगर हम करते हैं, यहाँ पर जो आपका डैशबोर्ड रहता है ओवरऑल जो स्क्रीन रहती है वो आपकी हल्की सी फेसिंग होती है ड्राइवर साइड पे। ये पूरा आपको प्लास्टिक फिनिश में दे रखा होता है और ये आपको ग्लव बॉक्स ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि नॉर्मल रहता है, no lighting option, no cold glove box. तो ये चीज़ आपको देखने को मिली है यहाँ पर। और ओवरऑल अगर हम इस फ्रंट रो की बात करें तो बहुत प्यारी लगती है। एक बार ऊपर की तरफ भी देखना बनता है। ऊपर की तरफ आपको सबसे पहले तो ये सन वाइजर्स देखने को मिल जाते हैं, जहां पर आपको ये वैनिटी मिरर नहीं मिला है। दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो वैनिटी मिरर मिल गया है बट और केबिन लाइट यहाँ पर आपको देखने को मिल गई है, जिसे कि आप यूज़ कर सकते हो और जो कि आपकी हेलोजन बेस्ड रहती है। साथ ही यहाँ पर आपको कुछ ये डमी स्लॉट्स दे रखे होते हैं और यहाँ पर आपको डे नाइट ओ दे रखा होता है, जो कि मैनुअली आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। तो ये तो भाई ऊपर की पोजीशन रहती है, ग्रैब हैंडल यहाँ नहीं है, बाकी तीनों साइड है जिसे कि आप देख पाओगे बाद में। और ओवरऑल यहाँ पर जो सीटिंग कंफर्ट है बहुत प्यारा है। एक बार बैक रो पर चलना पड़ेगा भाई। बैक सीट पे आने के बाद सबसे पहले तो आपको अंदर काफ़ी ऐसा फील होगा जैसे कि थोड़ा सा सिटिंग कंफर्ट थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ होता हुआ दिखाई देगा। एक बार इसे बंद कर लेते हैं और ओवरऑल बंद करने के बाद मैं बात करता हूँ यहाँ पर कैसा लग रहा है। क्योंकि ये जो सीट्स है इनमें आपको एक्स्ट्रा कंफर्ट दिया गया है, जिसकी वजह से जब आप यहाँ पर बैठोगे तो जो इसका हेडरेस्ट है वो काफ़ी टॉल आपको दिखाई देगा, जिसकी वजह से आपको हो सकता है सामने का व्यू नज़र ना आए। आपको कुछ ऐसे हल्का सा करना पड़ेगा जिसके बाद ही आप देख सकते हो। ये जो गैप है ये काफ़ी कम दे रखा होता है, क्योंकि इन जो आगे कैप्टन सीट्स हैं आपकी, वहाँ पर एक कंफर्ट मेंटेन करने के चक्कर में जो चेयर्स लगाई गई हैं बहुत ही कमाल की लगाई गई, लेकिन कहीं ना कहीं जो रियर पैसेंजर है उसे उसका जो व्यू है सामने का वो हो सकता है उतना अच्छा ना आए जितना जनरली कार्स में लोग प्लान करते हैं कि बढ़िया आराम से घूमने जा रहे हैं, बढ़िया मज़ा मज़े ले रहे हैं, तो वो चीज़ आने मिलेगी। सीट्स का कंफर्ट ओके ओके है, बहुत ज़्यादा मैं यहाँ पर नहीं बोलूँगा, लेकिन उसके बाद भी आप यहाँ पर देख सकते हो फैब्रिक फिनिश में ये सीट्स देखने को मिल जाती है, जिसमें कि तीन लोग बड़ी आराम से बैठ जाएंगे। नेक्स्ट चीज़ अगर आप देखोगे तो ओके ओके टाइप्स यहाँ पर लेग स्पेस भी है। मेरी तो हाइट कम है तो मेरे को तो ज़्यादा लगता ही है, बट थोड़े लंबे वाले लोगों के लिए दिक्कत यहाँ पर हो सकती है, बाकी कोई इशू यहाँ पर खास है नहीं। मज़ेदार बात यह है कि यहाँ पर आपको एसी।
के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जो कि डेडिकेटेड एसी रहता है, जिससे कि रियर पैसेंजर ही बहुत आराम से कंफर्टेबली गर्मी के मौसम में मज़े ले सकता है। यहाँ पर आपको दो चार्जिंग सॉकेट्स देखने को मिल जाते हैं, जिससे कि आप यूज़ कर सकते हो। एक तो आपका रहता है ये टाइप सी वाला और दूसरा आपका रहता है U S B A socket रहता है। तो ये चीज़ रहती है, मज़ेदार रहती है। यहाँ पर थोड़ा सा गैप भी है जहाँ पर अपना फ़ोन वगैरह आप चार्जिंग के दौरान लगा सकते हो। चारों सीट्स में आप, अगर आप देखोगे तो सीट बेल्ट वगैरह के भी ऑप्शंस देखने को मिलने वाले। तो ओवरऑल केबिन ऊपर से तो बहुत अच्छा है, टॉल भी फील होगा, बट ये जो एक मेरा मेरा पर्सनली कंसर्न है कि वो व्यू मेंटेन नहीं हो रहा है, तो वो चीज़ यहाँ पर मेरे को देखने को मिली है। चलिए सेफ्टी features की बात कर रही है तो जिसमें जो स्टैंडर्ड सेफ्टी features होते हैं, फिर वो चाहे A B S, E B D, child lock और सेंटर लॉकिंग का फीचर, वो सब कुछ देखने को मिलता है। इसके अलावा आपको छः एयर बैग भी मिल जाते हैं। नहीं एयर बैग्स का सपोर्ट नहीं है, जो कि थोड़ा सा पॉइंट हो सकता है, बट कोई इशू नहीं रहता है। छः एयर बैग्स ऑलरेडी आपको काफ़ी सेफ रखते हैं। कर्टेन एयर बैग्स भी आपको फ्रंट के लिए दे रखे होते हैं, हालांकि रियर के लिए कर्टेन एयर बैग्स नहीं रहते। लेकिन ओवरऑल गाड़ी की सेफ्टी features इसमें सारे दिए गए हैं, लेकिन ये कितनी सेफ होगी इस बारे में तो अभी मैं कुछ नहीं कहूँगा। जब कभी क्रैश टेस्ट होगा तब इस बारे में हम लोग बात करेंगे। लेकिन लेकिन फिलहाल अगर हम बात करें ओवरऑल इसमें सेफ्टी features आपको भर भर के दे रखे होते हैं। तो मारुति की तरफ से एक अच्छी चीज़, एक अच्छा इनिशिएटिव ये मैं मान के चल सकता हूँ कि सिक्स एयर बैग मैंडेटरी हो गया है, जो कि एक मज़ेदार पॉइंट रहता है। तो भाई कमेंट करके बता दीजिए गाड़ी आपको कैसी लगी है। बाकी इंजन हो, माइलेज हो, कंफर्ट हो, ये सारी चीज़ में ये गाड़ी अभी तक तो मेरे को काफ़ी ज़्यादा बेहतर नज़र आती हुई दिखाई दी है। तो गाड़ी ओवरऑल मेरे को तो बहुत पसंद आई है। बाकी आप भी कमेंट करके बताना आपको ये गाड़ी कैसी लगी है। अगर आपको कोई डाउट है इस वेरिएंट को लेकर और कोई भी आपको लगता है features के बारे में आप पूछना चाहते हैं तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही दोस्तों अगर आप नई गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डीलरशिप के नंबर अवेलेबल करा दिए हैं, जो कि Kuldeep Moters रहता है, आप वहाँ से जाकर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कानपुर और Surroundings के लोग जो आसपास के रहते हैं वो यहाँ से गाड़ी खरीद सकते हैं। नंबर्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, जहाँ से आप उनसे जाकर कॉन्टैक्ट कर पाएंगे। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो इंटरेस्टिंग लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलेगा। फिर से हाजिर होंगे कुछ ऐसी ही बेहतरीन कार के साथ, कुछ ऐसी ही मिडिल क्लास कार के साथ जिन्हें कि आप खरीद सकते हैं और अपनी फैमिली की ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।